<clears throat> article 21 बोलता है no person shall be denied of his of his life और personal liberty except according to the procedure established by the law. हर किसी को, अ, कोई भी अपना जीने का अधिकार किसी से भी छीना नहीं जाएगा, ठीक है, किसी से उसका पर्सनल लिबर्टी नहीं छीना जाएगा। Now article 21, sir अगर एक सेंटेंस में बोलना है तो article 21 क्या देता है? right to life, जीने का अधिकार, right to life. Sir right to life आपसे कोई नहीं छीन सकता, right to life आपसे कोई नहीं छीन सकता। ऐसा है क्या सर? छीन सकते हैं, right to life छीन सकते हैं by following procedure established by law, छीना जा सकता है। अगर आपने कोई क्राइम वगैरह किया है तो आपका right to life भी छीना जा सकता है। लेकिन अगर आप कोई क्राइम नहीं किए हैं और जो स्टेट है वो procedure established by law follow नहीं कर रही है, तो सर उस तर, उस, उस केस में आपका right to life छीना नहीं जा सकता। Now see what is the meaning of life, meaning of life. For example मेरा दो बेटा है, कालू चकालू, ठीक है। कालू को हम बहुत मारते हैं, बहुत मारते हैं, एकदम कुत्ता जैसा मारते हैं, ठीक है, बहुत मारते हैं। और चकालू जो है हम उसको राजा बेटा जैसा रखते हैं, ठीक है, राजा बेटा जैसा रखते हैं। चकालू को हम प्राइवेट स्कूल में पढ़ाते हैं और कालू को हम आंगनबाड़ी में भी नहीं भेजते हैं। चकालू को हम बड़ा-बड़ा टॉयज खरीद के देते हैं और इसको आज तक, कालू को आज तक हम एगो बैलून भी नहीं खरीद के दिए हैं, ठीक है। चकालू को हम हर एक सुख सुविधा देते हैं और कालू से घर का हर एक काम करवाते हैं, गंदा से गंदा गटर भी साफ करवाते हैं उसी से, बहुत आप सोच सकते हैं, गंदा से गंदा काम उससे करवाते हैं। अब आप मुझे बताइए, दोनों का जीवन क्या आपको समान लग रहा है, कालू और चकालू का?
नहीं।
नहीं।
दोनों जी रहा है कि नहीं जी रहा है?
दोनों जी रहा है।
दोनों जी रहा है सर। सर article 21 राइट टू जीना, जीने का अधिकार होना चाहिए यही, लेकिन नहीं सर, right to life ना बहुत ब्रॉडर एस्पेक्ट में देखा जाता है। देखिए कालू जो है वो जी तो रहा है, चकालू जो है वो भी जी रहा है, सांस दोनों में चल रहा है, लेकिन चकालू जो है वो अपना चॉइस से जी रहा है, जैसा उसको जीना है वैसे जी रहा है, जैसा उसको मन है वैसे जी रहा है, वो अपना फुल डिग्निटी से जी रहा है। लेकिन सर कालू, दूसरे जगह पे कालू मेरा छोटका बेटवा जिसको हम बहुत मार रहे हैं, सर उसका लाइफ का हर एक डिसीजन कौन ले रहा है? हम। उसको लाइफ में आगे नहीं बढ़ने दे रहे हैं, कौन? हम। क्या वो लाइफ में वो कर पा रहा है जो वो करना चाहता है? नहीं सर। क्या उसके पास राइट टू चॉइस है? क्या उसके पास चॉइस है जिस तरह से वो अपना लाइफ बिताना चाहता है वो उस तरीके से अपना लाइफ बिता पा रहा है? नहीं बिता पा रहा है सर। क्या वो अपना लाइफ फुल डिग्निटी से बिता पा रहा है? नहीं बिता पा रहा है सर।
सर ये डिस्क्रिमिनेशन है और ये वायोलेशन है article 21 का, क्योंकि article 21 right to life का मतलब सिर्फ और सिर्फ जीना नहीं सर, सिर्फ और सिर्फ साँसें चलना नहीं। right to life में ये मत समझिए कि कोई भी इंसान बस उसका सांस चल रहा है तो वो जी रहा है, नहीं सर, नहीं सर। article 21 क्या बोलता है, life is a very broader term, very broader term. Living according to article 21, what article 21 says that right to life is living with choice and dignity. Sir जिएँगे तो डिग्निटी के साथ, एकदम चॉइस के साथ, किसी का बाप का नहीं सुनेंगे, जो मन में आ रहा लाइफ में वो करेंगे। That is living the life with choice and dignity. Article 21 आपको सिर्फ जीने का अधिकार नहीं दे रहा है, article 21 आपको आपका चॉइस और डिग्निटी वाला लाइफ देने का बात कर रहा है। बोलिए सबको समझ में आया? According to article 21 life is not merely living. According to article 21 right to life is not merely living, it is living with choice and dignity. It is living with choice and dignity. For example, मैं अपने वाइफ, मेरा शादी होता है, मैं वाइफ को लेके आता हूँ, मैं उसको बोलता हूँ कि नहीं तुम घर से बाहर नहीं निकलेगी, तुम किसी से बात नहीं करेगी, तुम सीरियल भी नहीं देखेगी, तुम नॉनवेज नहीं खाएगी, तुम आ, कोई वेस्टर्न ड्रेसेस नहीं पहनेगी। Sir what I am taking away from her, her right to choice. उसका चॉइस का चीज वो कर पाएगी क्या लाइफ में? उसका चॉइस है, उसका मन है कि हम सीरियल देखें, उसका मन है कि हम वेस्टर्न ड्रेसेस पहने, उसका मन है कि हम बाहर शॉपिंग करने अकेले जाएँ, उसका मन है कि अपना फोन में किसी से बात करें, उसका मन है सर, उसका चॉइस है। लेकिन क्या कर रहे हैं हम, उसका चॉइस छीन ले रहे हैं कि नहीं नहीं तुम नहीं, तुम नहीं, तुम नहीं करेगी ये सब चीज, जो हम बोलेंगे वही चीज तुम करेगी। Now tell me, वो जिंदा तो है, सांस तो उसका चल रहा है, लेकिन अकॉर्डिंग टू article 21 क्या मैं article 21 को वायलेट नहीं कर रहा हूं? बताइए
हाँ।
sir. It is violating article 21 because article 21 में ये लिखा हुआ है, article 21 में जो लाइफ वर्ड है ना, ये सिर्फ और सिर्फ जीना नहीं है सर।
हाँ।
लाइफ मतलब सिर्फ और सिर्फ जीना नहीं, life with full choice and dignity. एकदम जिएँगे तो सर हक से, किसी का बाप का नहीं सुनेंगे। और सर ये जो जजमेंट है that, uh, article 21 includes right to life where life is not merely living, it is living with choice and dignity, ये किस केस में बताया गया था सर? तो सर एक केस हुआ था Maneka Gandhi,
Maneka Gandhi versus Union of India.
Maneka Gandhi versus Union of India, ठीक है। और एक था Francis
Francisco Corelli case.
Coralie Mullin case, ठीक है।
Maneka Gandhi versus Union of India और फ्रांसिस कोरैली म्यूलिन केस। सर इन दोनों केस में सुप्रीम कोर्ट ने यह जजमेंट दिया था, सुप्रीम कोर्ट में यह जजमेंट दिया था that article 21 includes right to life where life means not merely living. सिर्फ सांस चलना लाइफ नहीं है sir, living with choice and dignity, एकदम जिएँगे तो एकदम किसी के बाद, मतलब सर स्टेट, स्टेट क्या इंटरफेयर कर सकता है आपके लाइफ में? क्या स्टेट आपको फोर्स कर सकता है नहीं तुमको यही वाला कमवा करना है? नहीं कर सकता सर। क्यों? ये मेरा right to life है, ये मेरा राइट टू चॉइस है, अगर मेरा मन किया तो वो काम करेंगे। स्टेट तुम कोई नहीं होता हमको उस चीज के लिए फोर्स करने वाला। Now tell me, everyone understood what is article 21, what is the broader aspect of life according to article 21? और अच्छा समझ में आएगा सर। article 21 सर पता है article 21 ना सर, आ, मतलब बहुत फेमस है आर्टिकल, बहुत फेमस आर्टिकल है, बहुत फेमस आर्टिकल है, हर चीज लाइफ में आ जाता है, हर एक चीज लाइफ में आ जाता है। और सर बताइए किसी के लिए लाइफ का वर्ड कुछ और होगा, किसी के लिए लाइफ का वर्ड कुछ हो-, और होगा, मतलब कितना ब्रॉडर टर्म है, कैन यू इमेजिन इट, कितना ब्रॉडर टर्म है। Right to life is a very broader term. Tell me, सबको समझ में आया article 21 का लाइफ क्या बोलना चाहता है, what is life?
Yes sir.
हाँ।
हाँ।
सुनिए चलिए <clears throat> सर, आर्टिकल 20, कभी आप लोग P-, PIL जानते हैं? आप लोग PIL, public interest litigation, sir PIL file किया जाता है, आप लोगों ने कभी न्यूज़पेपर वगैरह पढ़े हैं सर?
PIL file करते हैं सुने।
पीआईएल वगैरह फाइल करते हैं, जैसे फॉर एग्जांपल कोई जजमेंट वगैरह आया, हम नहीं लग रहा है कि नहीं सही, सही नहीं आया है, तो फिर से पीआईएल फाइल करते हैं उसके खिलाफ, उस जजमेंट के खिलाफ। तो sir public interest litigation, you won't believe, maximum जो पीआईएल है ना सर, वो अंडर article 21 फाइल किया जाता है। क्यों? क्योंकि life, right to life is a very broader term. मैं प्रूव करके दिखाऊँगा अभी, आप लोग फील करेंगे खुद क्यों मैं बोल रहा हूँ इतना ब्रॉडर टर्म है, इतना वाइडर टर्म है। सुनिएगा ध्यान से। एक केस हुआ था, और सर ये सब केस याद रखना है क्या? नहीं बाबू, नहीं याद रखना है, रट जाना है, ठीक है। पहला केस क्या बताया, Maneka Gandhi versus Union of India. दूसरा फ्रांसिस कोराइल म्यूलिन। कभी अगर आप लोग, अ, छोटा मोटा एग्जाम तैयारी कर रहे हैं, एमसीक्यू में कभी कभी पूछ देगा, ठीक है। दूसरा स्टेट पीएससी वगैरह यूपीएससी वगैरह तैयारी कर रहे हैं सर, मेंस में आंसर राइटिंग काम, अ, आंसर राइटिंग में अगर ये सब लिखेगा ना तो एग्जामिनर जो कॉपी चेक करने वाला बैठेगा ना, उसको लगेगा कि हाँ कोई पढ़ा लिखा आदमी बैठा हुआ है, ठीक है। नेक्स्ट, एक केस हुआ था, सुनिएगा ध्यान से, सफीन जहान वर्सेस अशोका केएम। सुन रहे हैं आप लोग? सुन नहीं रहे हैं आप लोग? ध्यान से सुनिए। एक केस हुआ था सर, सफीन जहान वर्सेस अशोका केएम। क्या था ये केस में, क्या था ये केस में, सुनिएगा ध्यान से। एक लड़की थी जिसका नाम था उसका कुछ हिंदू नाम था, अखिला केएम, ठीक है। एक लड़की थी, उसका नाम था अखिला केएम। ये लड़की क्या की, ये लड़कियाँ क्या की, ये लड़की क्या की, अखिला अशोकन केएम या फिर अ-, अखिला केएम, मतलब साउथ में ये लोग, साउथ का केस है, साउथ में क्या करता है ना, ये लोग फादर का भी नाम यूज करता है, ठीक है। तो केएम लिखिए, अ-, अखिला अशोकन केएम लिखिए, डजेंट मैटर, ये नाम उतना मैटर नहीं करता है, ठीक है, स्टोरी मैटर करता है। एक लड़की थी अखिला अशोकन केएम, ठीक है। तो सर ये अशोकन केएम कौन है, उसका बाप है सर, ठीक है, लड़की का बाप है, ठीक है, अशोकन केएम। अखिला अशोकन क्या की, जो लड़की थी, ये जो लड़की है ये क्या की, ये एक लड़का से प्यार करती थी, उसका नाम था सफीन जहान, सफीन जहान। और हाँ, कोई भी आलतू फालतू कमेंट किया सर रिलीजन के बेसिस में या फिर कोई भी किसी भी चीज़ के बेसिस में, मैं प्रॉमिस करता हूँ कि फर्दर क्लासेस आप नहीं ले पाएँगे, आप चाहे मेरे कितने भी अच्छे मित्र हो या फिर कोई भी हो, ठीक है। आगे बढ़ते हम लोग। Behave like an educated person. Akhila Ashokan KM, ये जो लड़की थी, इस लड़की को प्यार था सर इस बंदे से, सफीन हसन, सफीन जहान से, ठीक है, सफीन जहान से प्रेम करती थी सर। अब इसी प्रेम में क्या की, अखिला अशोकन अपना धर्म बदल ली, अपना धर्म बदल ली। पहले ये हिंदू थी, अब कन्वर्ट होगी किसमें, अब ये फॉलो करने लगी इस्लाम को, ठीक है। अब ये मुस्लिम बन गई सर, और मुस्लिम बन के अपना नाम भी चेंज कर ली। अपना नाम क्या बदल ली ये, हादिया। अब नाम बदल के अपना क्या कर ली, हादिया, हादिया, हादिया अपना नाम बना, बना ली सर, हादिया। नाउ सी क्या होता है, हादिया, हादिया अपना नाम बदल ली, ठीक है। पहले इसका नाम था अशोकन, अखिला अशोकन के एम, अभी अपना नाम बदल के रख ली हादिया। और हादिया की क्या की, जाके फिर सफीन जहान से शादी भी कर ली। अब ये लोग दोनों शादी भी कर लिए, दोनों मैरी भी कर लिए। अब इसके फादर को ये पसंद नहीं आया कि भाई कैसे कोई, आ, मेरी बेटी है, कैसे वो नाम बदल लेगी, कैसे वो इस्लाम धर्म को एक्सेप्ट कर लेगी, कैसे वो किसी से भी शादी कर लेगी, वो तो मुस्लिम है, मैं हिंदू हूँ, कैसे कर लेगा। तो सर ये जो अशोकन केएम थे ना, ये के, केस फाइल करते हैं, के, को, कोर्ट में केस फाइल करते हैं, हाई कोर्ट में फाइल करते हैं, फिर हाई कोर्ट से को, अ, केस जो था वो सुप्रीम कोर्ट जाता है। और सुप्रीम कोर्ट का क्या जजमेंट आता है सर, इसको पापा को क्या बोले, इसके पापा आ, आ, सुप्रीम कोर्ट अशोकन केएम जी को बोल रहे हैं कि सर आपकी बेटी जो है ना वो बालिग है, आपकी बेटी जो है ना वो बालिग है, आपकी बेटी जो है ना वो बालिग है, वो किसी से भी अपने मन से शादी कर सकती है और किसी भी इंसान से अपने मन से अपने चॉइस से शादी करना का हक कौन आर्टिकल देता है, article 21।
Sir it is her choice to marry this person, it is her choice to marry this guy named Safin Jahan. You are nobody to stop her, because article 21 is giving her the shadow, giving her the protection, giving her the power to do so. मतलब टेल मी, article 21 क्या आपको राइट टू मैरी भी देता है? आपको अपने चॉइस से, अपने चॉइस से किसी भी इंसान से आप शादी कर सकते हैं, ये article 21 प्रोवाइड करता है। बोलिए सही है गलत? सर सुप्रीम कोर्ट का जो भी केसेस होता है ना सर, ये रेपोजिटरी के तरह है। सुप्रीम कोर्ट का जो भी केस आ गया, कोई केस का जजमेंट आया ना सुप्रीम कोर्ट का, मैं क्यों पढ़ा रहा हूँ सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट्स? क्योंकि सर जो भी जजमेंट होता है ना वो एक लॉ बन गया, वो एक लॉ की तरह, वो एक, अ, लॉ की तरह बिहेव होता है। फॉर एग्जाम्पल फ्यूचर में कभी ऐसा सिमिलर टाइप का केस आएगा ना, मान लीजिए Varun Raj versus union of India, ऐसा, ऐसा ही हम भी किसी से शादी उदी कर लिए, किसी द-, दूसरा कास्ट का लड़की से, ओकरो बाप ओ-, ओ-, ओकरे पे शादी कर लिया, ओ-, ओ-, ओकरे पे केस कर दिया लड़की पे, तो हम केस लड़ेंगे। फॉर एग्जाम्पल हम बोलेंगे नहीं नहीं हम ही केस लड़ेंगे, हमको वकील वकील नहीं चाहिए, तो हम कोर्ट में जाके क्या बोलेंगे सुप्रीम कोर्ट में, सर आप एक वक्त जजमेंट दिए थे सफीन जहान वाला केस में कि लड़की के पास ये राइट है, वो केकरो से शादी कर सकती है, वो हमसे शादी कर ली तो क्या गलत हो गया। मतलब सर सुप्रीम कोर्ट का जो भी जजमेंट है ना वो एज अ लॉ माना जाता है, वो एक लॉ माना जाता है। Now tell me, article 21 includes right to life. Sir right to life in a very, uh, wider sense और in a very narrow sense? Sir in a very wider sense, in a very broader sense. That is why article 21 क्या बोलता है कि life is not merely living, it is living with choice and dignity. Sir here Hadiya का चॉइस क्या था? सफीन जहान से शादी करने का। That is why she has right to marry this person and article 21 उसको हेल्प करता है इस चीज में। नाउ टेल मी, हादिया का ये मन था, अपने मन से उसका चॉइस था कि वो हिंदू धर्म को छोड़ के इस्लाम धर्म को एक्सेप्ट करे। मतलब sir right to choose any religion, क्या ये भी article 21 देता है? हाँ सर देता है। टेल मी, समझ में आया पूरा केस?
हाँ।
हाँ।
सर article 21 सिर्फ छोटा छोटा चीज नहीं है, बहुत बड़ा चीज है।
हाँ।
अब आपसे एग्जाम में पूछा जाएगा right to convert to some different religion, is it under article 21 और not?
Yes.
Sir it is,
True.
Yes.
Sir it is under.
Two.
Sir right to marry a person of my choice, of your choice, is it possible और not? Yes sir it is possible. And who is protecting it? Sir article 21 is protecting it. बोलिए समझ में आ रहा है?
हाँ।
सर सफीन जहान केस इंपॉर्टेंट है सर, याद रखिएगा।
हाँ।
स्टोरी उतना याद रखने का जरूरत नहीं है, बट कंक्लूजन याद होना चाहिए कि इससे कंक्लूड क्या हुआ था, ठीक है, क्या क्या चीजें निकल के आई थी बाहर, ठीक है। नेक्स्ट सर एक केस हुआ था बहुत पुराना, ये जो केस है ना सर ये 2018 का केस है, ज्यादा पुराना भी नहीं है, 2018 का केस है। एक केस हुआ था 1991 में, Subhash Kumar, Subhash Kumar versus government of Bihar और <clears throat> स्टेट ऑफ बिहार, ठीक है, state of Bihar, Subhash Kumar versus state of Bihar. Now tell me इस केस में क्या था, सुनिएगा ध्यान से, किस लिए मार हुआ था। अच्छा, दिल्ली में एयर क्वालिटी कितना अच्छा है बताइए, अच्छा है कि खराब है?
खराब है।
खराब है।
खराब।
खराब है।
अब क्या स्टेट को प्रॉपर स्टेप्स लेना चाहिए वो एयर क्वालिटी को सही करने के लिए?
हाँ।
लेना चाहिए।
हम्म, लेना चाहिए।
क्यों लेना चाहिए सर? article 21 में क्या लिखा हुआ है? Right to life, and it is my choice, and it is my choice to inhale good quality of air. Sir ये मेरा right to life है, राइट टू चॉइस है सर, मेरा ये चॉइस है कि मैं एक अनपॉल्यूटेड एरिया में रहूँ, एक अन, व्हाट वी से, एक क्लियर एयर में रहूँ, क्लियर एयर, गुड एयर को, क्लीन एयर को इनहेल करूँ, ये मेरा right to life है सर, ये मेरा चॉइस है सर। सर article 21 क्या बोलता है? article 21 क्या बोलता है? article 21 बोलता है right to life, and right to life means what? Only living? No sir, it is living with choice and dignity. It is my choice to be in an unpolluted city, unpolluted environment. मतलब सर मैं एक अनपॉल्यूटेड एनवायरनमेंट में रहना चाहता हूं और स्टेट तुमको ये अनपॉल्यूटेड एनवायरनमेंट लाना पड़ेगा मेरे लिए, तुमको ऐसा अनपॉल्यूटेड एनवायरनमेंट मेरे लिए बनाना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि article 21 क्या बोलता है? Right to life, and right to life means what? Living with choice and dignity. Sir ये जो केस हुआ था ना Subhash, Subhash Kumar versus state of Bihar, इसमें किस चीज के लिए मार हुआ था पता है? ये सुभाष जी जो थे ना, ये मार कर रहे थे for right to unpolluted, right to live in a, live in unpolluted society और एटमॉस्फेयर, ठीक है। मतलब sir clean atmosphere, clean atmosphere में रहने का भी राइट है सर, आपका राइट है, right to life है सर, और उसके लिए मार हुआ था इस केस में। और सर सुप्रीम कोर्ट या फिर जो भी कोर्ट का ऑर्डर आया था उस वक्त, उस वक्त, अ, कोर्ट ने ये बोला था कि हाँ भैया ये सही बात है, it is your right to stay in a unpolluted area, in an unpolluted environment. आप एक क्लीन एनवायरनमेंट में रहेंगे, ये भी आर्टिकल 21 के तहत right to life में इंक्लूड होता है। बोलिए समझ में आया सबको?
हाँ।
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 Yes sir.
Now could you feel कि yes sir, it is, it is, uh, it is like we can sense that, we can feel that yes, article 21, that is right to life, is not a very narrow article. It is it is having a very broader sense, it is having a very wider sense. Can you feel it? Can you feel it?
हाँ।
Yes.
Sir, you should feel it. Okay, now see, आप लोगों ने एक केस, आप लोगों ने एक सेक्शन सुना होगा सर, किसी को पता है सेक्शन 377 आईपीसी? किसी ने सुना है? 377
सुने हैं,
सुने हैं? सुने कि नहीं सुने हैं?
लेकिन याद नहीं।
अरे कोई बात नहीं, सुने हैं ना?
हाँ सुने।
और किसी ने नहीं सुना है? सुनिएगा ध्यान से। What is
सुने हैं।
what is article 77, 377? Article 377, so not article, it is section 377 of IPC, धारा 377 of IPC. What it says, it prohibits, it prohibits unnatural intercourse which is not prescribed in our nature, which is against the nature. It is prohibiting intercourse which is not suitable as per the nature. For example, have you heard about LGBTQ community, lesbian, gay, bisexual, transgender? Have you heard about all these persons?
Yes.
Sir,
Yes.
they, they used to have intercourse in a very unnatural manner. And according to this section, according to section 377 of IPC, it is prohibited. It is not allowed. If you are engaging, if you are indulged in all these practices, the state have the power to arrest you according to article, according to section 377 of IPC.
Section 377.
Sir, state have power to arrest you, and it could be a jail for, could be a jail for 1 year or something more also. Sir, ये जो है ना सेक्शन 377, ये भारत में था, but now it is abolished. इस लॉ को हटा दिया गया, इस सेक्शन को हटा दिया गया। कैसे हटा सर? सुनिएगा ध्यान से। एक केस हुआ था, Navtej Singh versus Union of India, ठीक है, Navtej Singh versus Union of India 2018 में ही हटा था, आप लोगों ने सुना होगा सर। 2018 में ये बहुत ही फेमस हुआ था कि 377 हटा दिया गया है मोदी गवर्नमेंट के द्वारा से, ठीक है सर। हटाया नहीं गया था, वो सुप्रीम कोर्ट ने बोला था कि ऐसा नहीं होना चाहिए, ठीक है। सुप्रीम कोर्ट ने जब बोला तब गवर्नमेंट आई, हाँ, मतलब उसमें क्या बोलते हैं उसको, रोल में आई, ठीक है। सुनिएगा ध्यान से, इस, इस, इस केस में हुआ क्या था।
इस केस में मैटर ऑफ कॉन्फ्लिक्ट या फिर मैटर ऑफ डिस्कशन क्या था? Just understand, okay, just go through, just listen my words, that's it, okay, just listen my words carefully only. इस, इस केस में हुआ क्या था? For example, see, I am a person, I have right to life, I have right to life. Article 21 protects me, article protect, article 21 protects me and gives me right to life, sir. And according to article 21, right to life is not merely living, it is living with choice and dignity. ये चीज मैं अभी 15 बार बोल चुका हूँ, living with choice and dignity. Sir master बुड़बक नहीं बार बार बोल रहा है। आपके माइंड में जब मैं बोल रहा हूँ तो आपको भी अपने माइंड में आना चाहिए living with choice and dignity. Sir जिएंगे एकदम अपने हक से जिएंगे, अपने दम पे जिएंगे, जिएंगे फुल डिग्निटी के साथ जिएंगे, किसी का बाप का सुन के नहीं जिएंगे, जिएंगे तो फुल, फुल चॉइस से जिएंगे। That is article 21. What is article 21 is telling us. Now see what I feel, मैं एक बंदा हूं, ठीक है, what I feel that I don't feel for any anyone from opposite sex. I don't feel anything about anything about some opposite sex. Okay, what I feel that I like some boys, I don't like girls, I like boys only. That is my choice. That is my choice that I don't like, I don't like any girl, I like only boys. That is my choice of living. That is my choice, choice of life. Who are you, you to decide that I should not, uh, uh, I should not be in a relationship with a, with a boy? Who are you to decide it? According to Article 21, right, according to Article 21, Article 21 says that right to life, sir, right to life देता है सर article 21. Article 21 बोलता है right to life के बारे में, and it also says that right to life, life word means not merely living, it is living with choice and dignity. Choice and dignity. It is my choice, it is my choice that I want to live with a boy only. Who are you to decide that I should not live with a boy? It is my choice. Sir यही डिस्कशन था, यही, यही कॉन्फ्लिक्ट था सर इस केस में। और इस केस का निष्कर्ष क्या निकला? इस केस का निष्कर्ष क्या निकला? That right, right to choose, right to choose sexual orientation, right to choose sexual orientation is also included under Article 21. It is also included in right to life. Sir, what I want to be? I just want to be a male. I just want to be, uh, a person want to be a lesbian, a person want to be a gay, a person want to be a bisexual, a person want to be a, a transgender. He or she could become that because it is their life of their, it is their choice of living. And according to Article 21, anyone having their choice can do anything.
That is why this court, this court, uh, means, uh, इस वाले केस में, इस वाले केस में कोर्ट क्या जजमेंट देती है, that every person have right to their sexual orientation, sexual orientation, and on this basis only section 377 जो था ना आईपीसी को, it is, it is decriminalized, इसको बंद कर दिया गया, इसको हटा दिया गया। बोलिए समझ में आया सबको इस केस का जजमेंट क्या था?
हाँ।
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 जिसको नहीं समझ में आया सर रिकॉर्डिंग देखिएगा, ठीक है, अच्छा से समझ में आएगा। सुनिए नेक्स्ट, सेक्शन 377। बट सर एक चीज है, if I want, for example I am a boy, I have some feeling for some other boy, ठीक है, but that boy is not having feeling for me, but I am forcing him that please come in a relationship with me, sir that is not a right thing, that is illegal. Whatever relationship you want to be, that should be mutually consented, it should be mutually, it should be with mutual consent, it should be consensually, it should be not, uh, on forceful manner. Forcefully नहीं होगा sir. Same thing applies for the other, like if a girl is having feelings for other girl, then other girl should have feelings for him or for her. Both consent is required. Okay, I hope you can understand. Next, एक केस आया सर, सुनिएगा ध्यान से। I hope Navtej Singh case. Now tell me, Bharat में LGBTQ community, community, sorry, LGBTQ जो कम्युनिटी है, क्या ये इलीगल है? बताइए। No sir, it is not illegal, it is not
नहीं। नहीं।
नहीं।
illegal, it is not illegal at all, it is legal, it is legal. कोई भी पूछेगा ना सर तुरंत बोलेगा नवतेज सिंह केस 2018। Okay sir, next, next एक केस हुआ था जिसका नाम था ओगला टेलिस, ओगला टेलिस, ओगला टेलिस वर्सेस मुंबई म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन, ठीक है, मुंबई म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन के साथ केस हुआ था। क्या केस था ये? अच्छा, आप लोगों ने देखा है कि जो रोड है, रोड के अगल बगल में लोग ठेला हुला लगा के एकदम अपना समोसा वमोसा बेचते हैं, कोई फल फ्रूट फूल पत्ती सब बेचता है, देखिए हम लोग।
हाँ।
हाँ।
देखे हैं सर।
सर ऐसा ही मुंबई में भी हो रहा था, ठीक है, मुंबई में भी ऐसा हो रहा था, लेकिन वो लोग के कारण ना बहुत, जब भी बरसात का दिन होता था ना तो बहुत ही ज्यादा दिक्कत होता था म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन को, मुंबई म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन को बहुत ही ज्यादा दिक्कत होता था, पानी उनी जाम हो जाता था वो लोग के कारण। तो मुंबई म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन क्या किया, अतिक्रमण स्टार्ट किया, बुलडोजर उलडोजर लेके पूरा पहुँच गया कि अरे हटाओ रे सब हटाओ, ठीक है। अब उसी में एक सर ये था, एक कोई बंदा था जानकार, उसने देखा कि यार ये लोग को हटा देगा तो ये लोग जिएगा कैसे सर, ये लोग का रोजी रोटी ही चल रहा है उस ठेले से जो कि उस रोड के बगल में लगा हुआ है, अगर आप उसका ठेला ही हटा देंगे तो वो जिएगा कैसे? और अगर वो जिएगा नहीं, अगर आप उसका रोज रोजगार पे अगर आप उसका लात मार रहे हैं, मतलब सर आप उसका जीने पर लात मार रहे हैं, वो जी नहीं पाएगा। और अगर वो जी नहीं पा रहा है, अगर वो अच्छे से जी नहीं पा रहा है, तो सर ये किस आर्टिकल का उल्लंघन हो रहा है? article 21 का सर। आप कैसे हटा सकते हैं बताइए? तो सर ये केस पहुँचा सुप्रीम कोर्ट, और सुप्रीम कोर्ट ने पूरा सुना, दोनों, दोनों पक्ष का बात सुना, और सुप्रीम कोर्ट क्या जजमेंट पाई कि yes yes right to livelihood, right to livelihood, livelihood मतलब सर, सर जीने का जो भी स्रोत वगैरह है ना आपका, उस चीज का राइट है सर आपका। Right to livelihood is included in article 21, that is right to life. Sir आपका जो भी चीज है जिससे आप कमा रहे हैं उसी चीज को हटा दिया जाएगा तो आप जिएँगे कैसे? How will you live? Sir अभी वो कमा रहा है, किसी भीख तो नहीं मांग रहा है, कमा रहा है सर खुद से। इसीलिए सर आप लोग जब भी देखते हैं ना अतिक्रमण वगैरह करता है तो एक के बाद जाके बुलडोजर नहीं चला देता है, डिसाइड किया जाता है कि ये लोग को यहाँ से हटा रहे हैं तो कहीं पे दूसरा जगह में शिफ्ट करेंगे, तो बहुत प्लानिंग होता है। That is why, why sir, sir right to livelihood, right to livelihood जो है ना सर, ये आपका article 21 में इंक्लूडेड है। बोलिए समझ में आ रहा है सबको? राइट टू लाइवलीहुड समझ में आ रहा है सबको?
हाँ।
हाँ।
कभी भी अतिक्रमण देखिएगा ना सर, याद कीजिएगा, ये सब ऐसा चीज है ना जो आपको
सर केस का नाम एक बार फिर से बता दीजिए सर।
ओगला, ओगला टेलिस, ओगला, ओगला, ओगला टेलिस, शार्क टैंक याद रखिएगा, उससे याद रहेगा ओगला, ठीक है, ओगला, ओगला टेलिस वर्सेस मुंबई म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन, ठीक है। चलिए नेक्स्ट सर, आधार कार्ड, किसी को पता है aadhar card case हुआ था? किसी को नहीं पता? चलिए
नहीं।
अच्छा, आधार कार्ड आप ही लोग बताइए, आधार कार्ड में क्या-क्या लिया जाता है आप लोगों से? जब आधार कार्ड बनाने जाते हैं तो क्या-क्या लिया जाता है?
नाम, एड्रेस, पापा का नाम।
हेड हाथ फिंगरप्रिंट।
हम्म सर आपका नाम लिया जाएगा, आपके फादर साहब का नाम लिया जाएगा, मम्मी का नाम लिया जाएगा, आपका एड्रेस लिया जाएगा, आपका फ़ोन नंबर लिया जाएगा, ईमेल आईडी है तो ईमेल आईडी लिया जाएगा, आपका आइरिस का स्कैन करेगा, आपका फिंगरप्रिंट स्कैन करेगा, फिंगरप्रिंट में भी चार गो को अलग करेगा, इसको अलग अलग करेगा, आपका फोटो लिया जाएगा, ठीक है, आपका एज देखा जाएगा, बहुत कुछ देखता है सर।
हेलो।
अब समझिए पूरा देश का डेटा कलेक्ट करके कहीं ना कहीं कोई सर्वर में, कोई डेटाबेस में रखा होगा ना सर, कहीं ना कोई सर्वर में रखा होगा, कहीं ना कोई डेटाबेस में रखा होगा। नाउ मान लीजिए, अच्छा सर ये जो सर्वर में रखा होगा, चलिए गवर्नमेंट ही रखा होगा सर, गवर्नमेंट रखा होगा सर कोई सर्वर में, कोई सर्वर, सर सर्वर मतलब क्या होता है, ज्यादा टेक्निकल में मत जाइए, बस फॉर एग्जांपल अगर आपको फाइल वगैरह रखना है, कोई फिजिकल फाइल है, ठीक है, फिजिकल एगो मान लो फाइल है, मान लीजिए एगो फाइल है आपके पास, अगर फाइल को रखना है तो कहाँ रखेगा, अपना अलमारी में रखेगा। तो सर अलमारी क्या हो गया, एक डेटाबेस हो गया, वो पूरा डेटाबेस। वैसे ही सर जो वर्चुअल डेटा होता है ना, डेटाबेस में रखा जाता है। तो इतना जो डेटा है वो किसी ना किसी वर्चुअल, किसी ना किसी डेटाबेस में रखा गया होगा सर। ना फॉर एग्जांपल कोई हैकर उस डेटाबेस को हैक कर लेता है और वहां से सब डेटा निकाल लेता है। बताइए आपका नाम चला गया, आपका पापा का नाम चला गया, आपका एड्रेस चला गया, आपका आइरिस चला गया, आपका आ, जो भी जितना भी लिया सब कुछ चला गया, सब डेटा चला गया। और सर आज का दुनिया में ना ये चीज बोला जाता है कि data is a new source of income, it is data is a new gold. सुना है आप लोगों ने? डेटा जो है ना ये नया सोना है सर, क्योंकि
सुने हैं।
हाँ।
डेटा से ही, डेटा को ही मैनिपुलेट करके ट्रंप ट्रंप बना, ट्रंप मतलब प्रेसिडेंट बना, ठीक है सर। डेटा जो है ना बहुत मैनिपुलेटिव हो सकता है। Now tell me, आपको नहीं लगता आधार आधार कार्ड नहीं बनना चाहिए तब? अगर सोचिए आपका जा रहा है, आपका पूरा घर का चला गया, आपका पूरा मोहल्ला का कोई हैक किया तो आपका घर का चला गया, आपका मोहल्ला का चला गया, आपका डिस्ट्रिक्ट का चला गया, आपका स्टेट का चला गया, पूरा इंडिया का मान लीजिए पूरा डेटा कोई ले लिया। टेल मी कितना बड़ा प्राइवेसी का ये ग्लिच होगा। प्राइवेसी समझ में समझ में आता है ना सबको सर? प्राइवेसी, मेरा प्राइवेसी का लग नहीं रहा आपको कि मेरा जो भी प्राइवेसी है, मेरा जो भी प्राइवेसी था उसका तो हनन हो गया ना, उसको तो छीन लिया गया। जो भी हैकर है उसको उसको हर एक चीज पता चल जाएगा मेरे बारे में, हर एक चीज पता चल जाएगा सर। पूरे इंडिया का डेटा को अगर हैक कर लिया गया तो पूरे इंडिया के बारे में पता चल जाएगा उस हैकर को। बोलिए समझ में आ रहा है आपको? आपको नहीं लगता आधार कार्ड नहीं बनना चाहिए? ये फील हो रहा है आधार कार्ड नहीं बनना चाहिए, क्यों?
आप लोग गधे हैं क्या?
हाँ।
हाँ।
<laughs> सर फील होना चाहिए ये चीज बहुत बड़ा, ऐसा नहीं कि बहुत छोटा मोटा डिस्कशन है, आज भी होते रहता है सर।
हम्म।
आज आप लोग बहुत कोई, आज आप लोग बहुत कोई फेसबुक में नंबर डालते हैं, फेसबुक में नंबर डालते हैं और उसको प्राइवेट कर देते हैं, ओनली मी कर दीजिए पब्लिक, आएगा दस को फोन, वहाँ ओनली मी करके रखते हैं, तब इतना डर लग रहा है, पब्लिक नहीं कर रहे कि कोई फोन कर देगा। सोचिए आपका डेटा चोरी करके भेज पाकिस्तान में बेच दिया और पाकिस्तान से डेली फोन कर रहा है कि तुमको तो मार भी करेंगे, तुम्हारा तुम्हारा पापा का नाम क्या है, तुम्हारा पापा का नाम फलाना है ना, ओकरो मारेंगे, तो मम्मी का नाम है ना, ओकरो मारेंगे, तुम्हारा आइरिस ऐसा है ना, तुम्हारा अखवा निकाल लेंगे। सोच रहे कितना डेटा मैनिपुलेटिव हो सकता है। सर इसी चीज के बारे में आधार कार्ड का एक केस हुआ था, उस केस का नाम है, इसको फेमस aadhar card case भी बोलते हैं और बोलते हैं इसको justice K S Puttaswamy case. कभी सुना है आप लोगों ने? पुट्टू
नहीं। पुट्टू स्वामी सुने हैं।
नहीं।
justice Puttaswamy case, justice justice Puttaswamy case, ठीक है, जस्टिस पुट्टुस्वामी केस 2017 का केस था सर, जस्टिस पुट्टुस्वामी केस, ठीक है। सर एक एंगल ये हो गया कि कोई हैक हुक कर लेता, दूसरा एंगल बताएँ हमको, हम आपको, कौन ये डेटा उटा ले रहा है सर? कोई प्राइवेट एजेंसी ले रहा है कि गवर्नमेंट ले रहा है? ये जो डेटा आपका सर गवर्नमेंट ले रहा है।
गवर्नमेंट
गवर्नमेंट।
मान लीजिए गवर्नमेंट में कोई एकदम खतरनाक एकदम पागल आदमी आ गया, ठीक है, एकदम राष्ट्र को चलाने के लिए कोई कहीं से कोई खेपा उपा आ गया, ठीक है, बन गया प्रधानमंत्री, कोई भी कोई भी कोई भी ऐसा आदमी जो कैपेबल नहीं है सर, ठीक है, लेकिन वो आ गया।
मैं
आप देख रहे हैं सर, जैसे मान लीजिए अभी श्रीलंका का जो हालत है, भगवान करके कभी वैसा केस कभी ना आए किसी भी कंट्री में, बट लेट फॉर एग्जांपल अगर वो आ जाता है हमारे भारत में और भारतीय गवर्नमेंट ये डिसाइड करती है कि हमें पैसा का जरूरत है और पैसा चाहिए हम लोग को, इसीलिए हम लोग जितना भी डेटा है ना आधार कार्ड वाला, उस डेटा को हम लोग किसी प्राइवेट कंपनी को बेच देंगे। नॉट टेल मी, गवर्नमेंट अगर ऐसा काम करती है तो आपका डेटा तो बेचा गया सर, और सर गवर्नमेंट को करोड़ों रुपया मिलेगा, अरबों रुपया मिलेगा सर उसके लिए। आप बताइए, आपका प्रिवेसी, आपका जो डेटा है, आपका प्रिवेसी का हनन नहीं है? बताइए। बिल्कुल है।
है।
मतलब सर आधार कार्ड, आधार कार्ड नहीं बनना चाहिए सर, आधार कार्ड का बहुत ग्लिचेज है।
हाँ।
वही चीज के बारे में बात किया गया था aadhar card case या फिर जस्टिस के एस पुट्टुस्वामी केस में। और इस केस में, इस केस में सुप्रीम कोर्ट ने ये जजमेंट दिया, ये वर्डिक्ट दिया कि yes, yes, right to privacy, right to privacy, right to privacy is your fundamental right. हमारा राइट टू प्रिवेसी जो है ना सर, ये हमारा फंडामेंटल राइट है, ये मौलिक अधिकार है। और इसको कौन पावर करता है, ये किस आर्टिकल के तहत है sir? Article 21, article 20, article 21 says right to life and it also include right to privacy. Sir आपका जो भी पर्सनल डेटा है ना, प्रिवेसी, आप कुछ भी, प्रिवेसी का मतलब क्या करते हैं, कहते हैं सर जैसे बहुत सारे सेलिब्रिटी होता है, वो लोग बोलते रहते हैं आए दिन हमको प्रिवेसी दीजिए, हमको प्रिवेसी दीजिए, हमको थोड़ा स्पेस चाहिए। सर इससे अच्छा एग्जांपल दे रहे हैं, आजकल लड़का लड़की फंसाएगा ना तो लड़कियाँ क्या बोलेगी पता है, अरे तुम हमको स्पेस नहीं देता है, तुम हमको प्रिवेसी नहीं देता है, हम किसी से भी बात करें तुमको क्या, अरे ससुरा तुमको क्या, ठीक है तुमको कुछ नहीं, बट, बट आप समझ रहे प्रिवेसी का मतलब समझ रहे हैं कि मैं कुछ भी करूँ, मैं कुछ भी करूँ वो मेरे तक रहना चाहिए, हम दुनिया को क्यों बताएँ। So that is privacy and right to privacy is included in article 21। Now tell me, right to privacy is your fundamental right और नॉट? ये फंडामेंटल राइट है कि नहीं है सर?
है।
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 Just give me 1 minute. Sir किस केस में बोला गया कि right to privacy is a fundamental right? किस केस में बोला गया सर? के एस पुट्टस्वामी केस।
Aadhaar card.
तो सो केस।
आप याद रखिएगा, अ, इसी को,
स्वामी।
स्वामी केस।
इसी को याद रखिएगा, वैसे उसी तरीके से aadhar card case याद हो जाएगा, ठीक है। आप एग्जाम में ये मत लिख के आ जाइएगा aadhar card case, इसको लिखिएगा सर, इसको लिखिएगा और ब्रैकेट में लिखिएगा the famous aadhar card case, ठीक है। चलिए समझ में आया सबको। Next, now tell me.